एक बर्तन ले लेंगे, उसमें दो ग्लास मैंने पानी डाल दिया। बॉयल होने के बाद उसमें मैंने राइस डाल दिए। चावल को मैंने 20 मिनट तक भिगाया था और मैंने कोलम राइस लिए हैं। अब इसी में ही आप दो जो छोटी गाजर है, अगर बड़ी है तो एक डाल देंगे, वो डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ। आधा कॉर्न ले लेंगे, उसके पीसेस निकाल के वो डाल देंगे। इससे क्या होगा, वो जो चावल में ना वो सब्जियों का टेस्ट आ जाएगा और आपको डबल प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा, अलग से सब्जियाँ बॉईल करो। अच्छा, आलू भी एक बारीक कटिंग करके डाल देंगे। वैसे हम लोग सब्जियों को अलग बॉईल करते हैं और हमें तो पानी नहीं लगता है, उसका सिर्फ सब्जियाँ चाहिए तो हम वो पानी फेंक देते हैं, तो काफ़ी कुछ विटामिन्स भी वेस्ट हो जाते हैं। तो इस तरीके से आपके सब सब्जियों का जो एक्सट्रैक्ट है और उसका जो टेस्ट है वो चावल में मिक्स हो जाएगा। अब थोड़ा नमक डाल देंगे जिससे चावल फीके ना रहें, सब्जियों में भी नमक लग जाएगा और थोड़ा सा ऑयल डालेंगे जिससे कि आपके चावल एकदम खुले खुले बनेंगे। अब इसे इस तरीके से तेज़ आंच पे आप उबलने देंगे। आप देखिए कलर कितना अच्छा आ रहा है। अभी जो गाजर आ रही हैं छोटी-छोटी रेड कलर की, बहुत टेस्टी लगता है, उनका टेस्ट थोड़ा स्वीट भी होता है और कलर भी बहुत उनका सुंदर है। आपको लगेगा कि चावल 90% कुक हो गए हैं तो उन्हें तुरंत स्ट्रेन कर दीजिए। अलग पानी से आपको धोइए मत इसको, क्योंकि उससे चावल का टेस्ट चला जाता है। और मैंने कोलम राइस यूज़ किए हैं, बासमती नहीं यूज़ किए हैं, क्योंकि रेगुलर खाने में मुझे कोलम ही पसंद है, खुले भी बनते हैं और उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरीके से आप एक प्लेट पे इसे फैला दीजिए जिससे कि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा और चावल थोड़े ठंडे हो जाएंगे। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें चार से पाँच चम्मच तेल डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच हींग डाल देंगे। एक बड़ा कांदा ले लेंगे और उसे फ्राई करेंगे। हल्का सा पिंक करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये जो मैं बता रही हूँ आपको राइस की रेसिपी, ये बहुत इजीली बनता है, बहुत टेस्टी बनता है और एवरी टाइम आप इसे वेज बिरयानी मसालेदार बना के नहीं खाना पसंद करते हैं तो ये आपको बहुत हल्का फुल्का लगेगा। आप कभी भी रात में इसे बना के खा सकते हैं। चावल थोड़ा सा गुलाबी होने पे ये जो मैंने पत्ता गोभी काट के रखी थी बारीक चॉप करके उसे डाल देंगे। एक शिमला मिर्च मैंने काट के रखा था बारीक, उसे डाल देंगे। अब इन्हें हम लोग हल्का सा सौते करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें पकाना नहीं है, हल्का सा लगे कि कुक हुआ है। थोड़ा हमें सब्जियों का क्रंचीनेस आना चाहिए, एकदम वो सब्जी नहीं हो जानी चाहिए पकी जो सब्जी रहती है। अब देखिए कैप्सिकम और पत्ता गोभी अनियन हमने इसमें डाल दिया है और एक चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक चिली पेस्ट भी डाला है, वो मैं आपको बताना भूल गई। जब हम तेल में जीरा और हींग डालेंगे उसके बाद जिंजर गार्लिक चिली पेस्ट मैंने डाला था।
इस तरीके से हल्का सा सब्जियाँ कुक हो जाएँ तो हमने जो राइस फैला के रखा था, आप देखिए इसका स्टीम निकलना बंद हो गया है। तो स्ट्रेन करेंगे तो उसको सिर्फ स्ट्रेनर में डालिए, जो एक्स्ट्रा जितना पानी था वो निकल जाएगा। और अब हम इसमें नमक, लाल मिर्च और गरम मसाला डालेंगे। अलग से हमें दूसरे पानी से वॉश नहीं करना है क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है वो पूरा चला जाता है वॉश करने से। और ये मसाले डाल के हम इसमें मिला देंगे। अब देखिए हमने और कोई मसाले यूज़ नहीं किए हैं, जो घर में बनाया हुआ गरम मसाला रहता है वो मैंने डाला है। आप अगर चाहें कि घर में कैसे बनाते हैं गरम मसाला तो मेरे ही वीडियोस में है, आप उसे बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब मैंने पनीर ले लिया, सौ से डेढ़ सौ ग्राम पनीर ले लीजिए, उसके पीसेस कर लीजिए, उसे मैंने हल्का सा मैरिनेट कर दिया। थोड़ा नमक, थोड़ा चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर डाल के मिक्स करके उसे डाल दिया, ताकि कि पनीर फीका ना लगे और थोड़ा सा पनीर टिक्का टाइप उसका टेस्ट आएगा आपको। अब आप इसे मिक्स कर लेंगे। चावल तो गर्म है, उसमें पनीर अपने आप हल्का सा कुक हो जाएगा। अब हम इसे सर्व कर रहे हैं रायते के साथ। मैंने इसके साथ छोटे-छोटे वेज कबाब बनाए हैं। अगर आप चाहते हैं आपको वो रेसिपी चाहिए इजी वेज कबाब बनाने की, तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं फिर से बना के आपको दिखाऊंगी मैंने कैसे बनाए हैं। तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हो गया, राइस, रायता एंड कबाब।